इस नूज इस ब्रॉट टू बाई निम्बस अकाड़मी फॉर आईएस चंदिगर्ड आईएस एच एएस न्यू बैच स्टार्टिंग फ्रॉम 11 जुलाई वी रन ऑनलाइन और ओफलाइन बोथ बैचेज इतिहासिक चंबा चोगान में शनिवार को राजजस्तरिय हिमाचल दिव्यांग प्रीमियर लीग क्रिकेट प्रतियोगिता का विधिवत तरीके से शुबारंब हुआ इस मौके पर सदर विधायक पवन नईयर ने बतोर मुख्यातिती उपस्तिती दर्श करवाई इस मौके पर उपायुक्त डीसी राना वजिला परिश्यद अध्यक्ष नीलम कुमारी भी विशेश तोर पर मौजूद रही उन्होंने बल्ले से बॉल को हिट करके प्रतियोगिता का विधिवत तरीके से आगास किया उन्होंने प्रतियोगिता के सफलाय ओजन के लिए अपनी और से 51,000 रुपे की राशी देने की घोशना भी की इस प्रतियोगिता में प्रदेश के चार जिलों की टीमें हिस्सा ले रही है इसमें चमबा स्ट्राइकर्ज, शिमला वार्यर्ज, मंडी फाइटर्ज और बिलासपुर लेजन्स टीमें शामल है के लिए बड़े कोड़ा की बात है कि पाराना जी को पूरे माचस इसमें पूरा है इसमें पूरा माचस नहीं इंवाल रहा है चाह टीम में चाहर रहा है तरुशारा, मंडी, सोलन, किनौर और इसे सारे बच्चे रून विक्स करके चाहर टीम में बनाई है और इसका ही आप लिए टोड़ा में नोब जा रहा है इसके बाद इनके सेलेक्शन जो यह ने इसके बाद बच्चे जाएंगे और इसमें पूरी एस्टेशेशन माचस नहीं प्रदेश में यह एस्टेशन है यह वी से आई ने इनको एप्रूबल दी लिए तो यह बड़ी बहुत बड़ी बाद है इसके लिए आम लाग ठाक नही अपनी यूर्शन है कुछ आफ़ार पे जो है अपनी आपनी यूर्शन है कुछ अबच्चों के लिए इस अकैडमी यह कोई ऐसा यहां पर इनको स्ट्रक्ट्सर वाल्ट किया जाए ताकि जहां के बच्चों को यहीं पर टेमी मिले और आगे वी नाम रोशन है यह यह हमार दिवेहमाचल टीवी के लिए चमबा से दीपक शर्मा की रिपोर्ट